क्या ऐसे कारण हैं कि हम नया बीज खरीदते हैं, हेल्दी बीज होता है, बाजार से खरीदते हैं, अच्छी कंपनी का बीज होता है, उसके बाद भी उसका खेत में जमाव कम होता है, अंकुरण कम रहता है, जिस कारण से पौधों की संख्या कम रह जाती है और आखिर में उसका ये प्रभाव होता है कि उपज कम रहती है। तो क्या ऐसी हम गलती कर रहे हैं कि अच्छा बीज लगाने के बाद भी हमारे खेत में अंकुरण बहुत कम होता है? और ये समस्या आजकल अधिकतर क्षेत्रों में देखी जा रही है कि हम हेल्दी सीड लेते हैं, एक अच्छा नया बीज लेते हैं, उसे बोते हैं, लेकिन जो बीज निकल के आता है, उग के आता है, वो काफ़ी कम रहता है। और जब बीज का जमाव कम होगा तो निश्चित रूप से उपज में भी काफ़ी कमी आ जाती है। तो हम क्या ऐसी गलती कर रहे हैं जिस कारण से ये जमाव कम हो रहा है, आज मैं इसी बात पे चर्चा करूंगा। यहाँ मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, जब आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हम कोई एक गलती कर रहे हैं या दो कर रहे हैं या सारी की सारी गलती हम जो लिखी हुई है वो गलतियां हम कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई गलती हमसे हो जाती है जिस कारण से हम अच्छा बीज होते हुए भी उसका जमाव अच्छा नहीं ले पाते हैं। देखिए, जब हम बीज बोते हैं तो बीज जब बोने के बाद उसमें अंकुरण होता है और बीज से जड़ें निकलती हैं और उसका अंकुर निकलता है और वो अंकुर जमीन के ऊपर आता है और इस अंकुर का ऊपर आना बहुत जरूरी है, तभी जो है वो पौधा बनता है। होता यह है कि अगर हम बीज को बहुत गहरा बो दें, मान लीजिए ये हमारी जमीन है और बीज हमने यहाँ बो दिया, मान लीजिए बीज है, इससे जड़ें निकली, पहले जड़ें निकलेंगी छोटी छोटी, उसके बाद अंकुर निकला और ये अंकुर मान लीजिए हमारा बीज गहरा चला गया और ये ऊपर तक नहीं आ पाया, तो ये यहीं पे अंकुर खत्म हो जाएगा। तो पहला कारण यही होता है बहुत हम गहरी बुआई कर दें। अब मान लीजिए मक्का की हम बात करें, गेहूं की बात करें, तो इसमें जो बुआई की जो गहराई होती है वो पांच सेंटीमीटर होती है। अब हम मान लीजिए हम गेहूं को या मक्के को हम दस सेंटीमीटर पे चला जाए तो वो फिर निकल के नहीं आएगा, तो अंकुर यहाँ तक ही आएगा और फिर नहीं निकल पाएगा। मान लीजिए इसकी पांच सेंटीमीटर और हमने यहाँ पे बीज बोया है तो आप देख सकते हैं अंकुर आराम से ऊपर बाहर आ जाएगा। तो पहला तो यह है कि हमारी जो फसल है उसकी हम बुआई कितनी गहरी कर रहे हैं। तो जनरली जो धान है, मक्का है, गेहूं है, इनकी जो गहराई होती है पांच सेंटीमीटर होती है। जिससे छोटे बीज होते हैं जैसे सरसों है, उसकी फिर हमें कम और कम करनी पड़ेगी, वो करीब दो से तीन सेंटीमीटर होगी, क्योंकि बीज जितना बड़ा होता है, जितना बोल्ड होता है, उसका अंकुर भी, कोलेप्टाइल भी ज्यादा अच्छा होता है, स्वस्थ होता है और ऊपर को निकल आता है। अगर बीज छोटा है तो अब उसकी आप बहुत ज्यादा गहरी बुआई ना करें, छोटे बीज होने पे फिर अंकुर नीचे रह जाएगा। तो पहला कारण ये होता है कि हम फरो खोलते हैं और गहरी फरो खुल जाती है, गहरी कूंड हो जाती है फरो ओपनर से, और उसके बाद भी हम उसमें बीज डाल देते हैं और फिर जब बीज वो नीचे चला जाता है फिर वो ऊपर नहीं आ पाता है। तो ये एक कारण है। दूसरा क्या होता है कि मान लीजिए ये हमने बीज बहुत उथला बो दिया, तब होगा क्या, ये निकलेगा, जड़ें तो निकलेंगी और ये अंकुर भी निकल आएगा, लेकिन होगा क्या, देखिए ऊपर की मिट्टी जल्दी सूखती है। तो क्या होगा, जैसे ही ये ऊपर की मिट्टी सूखेगी, दो तीन सेंटीमीटर पर हमने बो दिया, मान लीजिए इसको बोना था पांच सेंटीमीटर पे, हमने बो दिया केवल दो तीन सेंटीमीटर पे, तो क्या होगा, ठीक है germination होगा, जड़ें भी निकलेंगी, अंकुर भी आएगा, लेकिन ये जल्दी सूख जाती है तो धूप से सूख जाएंगी, तो इसका अंकुर क्योंकि बहुत नया अंकुर होता है, धूप के कारण मर जाएगा। दूसरा, जड़ों की पूरी ग्रोथ नहीं हो पाएगी क्योंकि जो सरफेस सॉइल है वो ड्राई हो गई है। फिर क्या होती है, चिड़िया होती हैं वो बीज को खा जाती हैं, बीज तो पूरी तरह से मिट्टी के संपर्क में नहीं होता है, तो पूरी नमी भी नहीं ले पाता है मिट्टी से, तो अंकुरण तो कम होता ही होता है, उसका चिड़िया भी उसको खा लेती हैं और जो जड़ें निकलती हैं प्रॉपर उनकी ग्रोथ नहीं होती। अगर पौधा जमता भी है तो स्वस्थ पौधा नहीं हो पाता और उसकी उपज कम रहती है। तो ये हमारा कारण रहता है कि उथली बुआई करने पे germination कम हो जाएगा, अगर पौधा बन भी गया तो कमजोर पौधा रहेगा और हवा चलेगी तो वो गिर जाएगा, तो लॉजिंग की समस्या भी आती है अगर हम उथली बुआई करते हैं। तो कुल मिला के हमारी यहाँ उपज कम आती है। तो आपको बड़ा निश्चित ये करना चाहिए कि हमारे जो कूण खुल रही है, जो हमारी बुआई वो पाँच से छः सेंटीमीटर हो जाए तो ये ऑप्टिमम रहता है, उचित रहता है। और सरसों वगैरह में दो से तीन सेंटीमीटर पर्याप्त होता है, उससे ज़्यादा गहरा बीज जाएगा तो फिर समस्या आती है। दूसरा कारण ये होता है कि हम खेत को सही से तैयार नहीं करते हैं, जल्दीबाजी में खेत तैयार कर लिया, सही से हैरो नहीं किया। सबसे जो समस्या आती है वो आती है खेत की लेवलिंग प्रॉपरली नहीं होती, लेवल नहीं करते हैं, या उसमें मिट्टी के जो ढेले हैं बहुत बड़े-बड़े ढेले रहते हैं और उन ढेलों के नीचे बीज दब जाता है और उस ढेले से बाहर नहीं आ पाता, ये समस्या आती है। अगर हम सीड ड्रिल से कर रहे हैं, हमारा खेत सही, खेत सही से तैयार नहीं है तो कहीं सीड ड्रिल दब जाती है, कहीं उठ जाती है। फिर हमारे रेजिड्यूज पुराने फसल अवशेष पड़े हैं वो सीड ड्रिल में फंस जाते हैं, वो बीज को नीचे नहीं गिरने देते, तो कहीं तो बीज बहुत इकट्ठा गिर जाता है, कहीं गिरता ही नहीं है, तो ये भी समस्या आती है। तो खेत हमारा सही से तैयार होगा तो कूण भी यूनिफॉर्म खुलेगी, प्रॉपरली खुलेगी, निश्चित गहराई की खुलेगी, और सीड ड्रिल भी चलाएंगे तो एक निश्चित गहराई पे ही सीड ड्रिल चलता हुआ बीज को गिराएगा। और ढेले भी बड़े नहीं रहेंगे क्योंकि बड़े ढेलों के कारण भी बीज दबा रहता है और ऊपर नहीं आ पाता। और अगर मिट्टी सही से तैयार नहीं है, खेत हमारा सही से तैयार नहीं है, तो बीज उसके संपर्क में नहीं आ पाता और उससे मिट्टी से नमी नहीं ले पाता है, ढेलों के बीच में फंसा रह जाता है। तो आपको खेत अच्छी तरह तैयार करना है, समतल करना है, ताकि हम जब खून खोलें तो वो प्रॉपरली खुले। जब जो हमसे अगली गलती ये होती है कि हम उर्वरकों की बहुत अधिक मात्रा का प्रयोग कर देते हैं, चाहे एनपीके डाल रहे हो, यूरिया डाल रहे हो, डीएपी डाल रहे हो, कोई भी खाद डाल रहे हैं। तो जब उर्वरक क्या होता है, देखिए केमिकल ही है ये उर्वरक, तो अगर बीज इसमें उर्वरकों के सीधे डायरेक्ट कांटेक्ट में आ गया तो क्या होगा, ये साल्ट होते हैं, केमिकल होते हैं, इस कारण से जैसे ही अंकुर निकलेगा वो जल जाएगा। तो अगर आप कूड़ में खाद डाल रहे हैं तो ये हमारा बहुत ज़्यादा खाद नहीं डालनी है। अगर हम पर्याप्त मात्रा में खाद डाल रहे हैं तो डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में नहीं होता, ऐसा कम चांस होता है। लेकिन आप मान लीजिए आप बहुत ज़्यादा खाद डाल दिया आपने कूड़ के अंदर और बीज उसके ऊपर डाल दिया तो बीज तो सीधे खाद के ऊपर पड़ा हुआ है तो जल जाएगा। तो ऐसे केसेस में जहाँ फर्टिलाइजर डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में है बीज के, वहाँ बीज प्रॉपरली जम नहीं पाता, उसका अंकुर जल जाता है। लेकिन जो हमारी रिकमेंडेड डोज है वो डाल रहे हैं तो मिट्टी के संपर्क में रह जाती है खाद, फिर हम बीज डालते हैं तो सीधे कॉन्टेक्ट में नहीं होता। तो ये समस्या वहाँ आती है जहाँ हम बहुत सारी खाद एक बार में डाल दे रहे हैं और बीज उसके डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में आ जाए। तो कोशिश करनी चाहिए कि खाद मिट्टी में अच्छी तरह से मिल जाए और फिर बीज आए, ताकि उन दोनों के बीच में डायरेक्ट कॉन्टेक्ट ना हो। तो ये समस्या रहती है। फिर बीमारी और कीट, जो कुछ बीमारियां जो मिट्टी से चलती हैं, डैम्पिंग ऑफ बहुत कॉमन है, पौध सड़न है, जड़ गलन है, ये शुरू में जैसी बीज जमता है लग जाती हैं। तो अब ये तो मिट्टी के अंदर है, फंगस है, अधिकतर फंगस के कारण होती है, तो हमारा बीज ट्रीटेड होना चाहिए। होता क्या है, हम बाजार से बीज तो खरीदते हैं, लेकिन अगर वो प्रॉपरली फंजीसाइड से ट्रीटेड नहीं है तो रोग आ जाएगा। तो ये हमारा प्रयास होना चाहिए कि जो हम बीज खरीद रहे हैं वो ट्रीटेड होना चाहिए। अगर वो ट्रीट नहीं है, उपचारित नहीं है किसी फंजीसाइड से, दवा से, तो उसको हम उपचारित करें। इसी तरह से बहुत सारे कीट होते हैं जो जम तो जैसे ही बीज जमता है उसके अंकुर को खा जाते हैं, नीचे से बीज खा जाएंगे। रोडेंट्स की समस्या होती है, चूहों की समस्या होती है, वो बीज खा जाते हैं। तो इन सबसे बचने के लिए आपका फंजीसाइड से और इंसेक्टिसाइड से ट्रीटेड होना चाहिए। हालांकि जो अच्छी कंपनी होती है वो फंजीसाइड और इंसेक्टिसाइड से ट्रीट किए रहती हैं। आप उसको जब बीज खरीदते समय ये देख लें कि वो ट्रीटेड है या नहीं है। अगर नहीं है तो फंजीसाइड से या इंसेक्टिसाइड से जरूर उसको उपचारित करें, नहीं तो मिट्टी के अंदर देखिए कीट बीमारियां ये सब रहती हैं और वो फिर उसको प्रभावित करती हैं। फिर अगला जो कारण होता है कि बहुत से ऐसे खेत होते हैं जहां पपड़ी जम जाती है, मिट्टी पर क्रस्ट बन जाती है। तो ये समस्या अगर ऐसी है तो आप बीज बोएंगे तो अब मान लीजिए आपने बीज बोया यहाँ पे, ये बीज बो रखा है हमने मान लीजिए, और ये अंकुर निकल रहा है, ऊपर को आ रहा है और यहाँ क्रस्ट बन गई, तो ये क्रस्ट बड़ी मजबूत होती है और अंकुर इसको तोड़ नहीं पाता। तो क्या अंकुर यहाँ फंस जाता है, मुड़ जाएगा, टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, निकलेगा भी तो टेढ़ा सा निकलेगा। उससे जो है हमारी जो पौध है वो खराब हो जाती है और अच्छे पौधे नहीं बन पाते। इस कारण से जो उसमें उपज आएगी वो भी क्या आएगी, कम आएगी। एक तो अंकुरण कम हुआ, दूसरा जो अंकुर निकला वो भी खराब निकला, हेल्दी नहीं रहा। तो ये पपड़ी बनने की बड़ी समस्या रहती है। तो ऐसे क्षेत्रों में हमको गोबर की खाद प्रयोग करना चाहिए, एफ वाई एम प्रयोग करना चाहिए, जिप्सम का प्रयोग करना चाहिए। और जिस कूड़ में हम बीज डाल रहे हैं वहां उसमें हमें गोबर की खाद या मल्च इस तरह का डाल देना चाहिए ताकि वहां क्रस्ट ना बने। तो ऐसी जमीनों में बहुत अधिक समस्या देखी जाती है, जहां क्रस्ट बनती है वहां जमाव कम होता है। अगला कारण क्या है कि नमी अगर मिट्टी में कम है, हमें लगता है कि जैसे नमी है, लेकिन वो नमी उतनी पर्याप्त नहीं होती कि बीज उसमें से नमी लेकर के अंकुर अपना छोड़े या जड़ निकाले, तो मिट्टी में नमी की कमी हो रही है तो जो बीज है वो उसको मॉइस्चर, जो पानी है, नमी की मात्रा नहीं मिल पाती और बीज तो जमता है लेकिन क्योंकि उसको बराबर पानी नहीं मिल पा रहा है, नमी नहीं मिल पा रही, तो बीज जमने के बाद वहीं खत्म हो जाता है। तो आप देखिए उसका अंकुर तो फूटेगा, थोड़ी सी जड़ भी निकलेगी, लेकिन ऊपर तक नहीं आ पाएगा क्योंकि पर्याप्त नमी नहीं है। तो इस बात का ध्यान रखें कि जब हम बुआई कर रहे हैं तो हमारे खेत में पर्याप्त नमी होनी चाहिए। गर्मी के दिनों में हमें पलेवा करके बुआई करनी चाहिए। नमी हमें लगता है कि है, लेकिन वो उतनी बीज के लिए पर्याप्त नहीं होती है, तो ऐसा आप करेंगे तो बीज का जमाव कम होगा। तो ये ऐसी हम गलती कर देते हैं, जल्दीबाजी में खेत सही से तैयार नहीं करते, उसकी लेवलिंग नहीं करते, कूड़ खोल देते हैं तो कहीं गहरा बीज पड़ जाता है, कहीं ऊपर बीज पड़ जाता है। हमारे खेत में मिट्टी में लगातार क्रस्ट बनती है, लेकिन हम उस क्रस्ट को खत्म करने कोई उपाय नहीं करते हैं, ऑर्गेनिक मैटर नहीं डालते, जैविक पदार्थों की मात्रा कम होती जा रही है, तो उस कारण से भी जो है क्रस्ट बनती है, उसमें प्रॉपरली एग्रीगेट्स नहीं बन पाते। तो ये ऐसी गलतियां हमसे होती हैं जिस कारण से अच्छा बीज खरीदते हैं, महंगा बीज खरीदते हैं, उसके बाद भी अंकुर उतना अच्छा नहीं आता, अंकुरण नहीं होता और बीज का जमाव खेत में कम रहता है। तो अगर आप इन गलतियों पर ध्यान देंगे, इन गलतियों को नहीं करेंगे तो अच्छा अंकुरण होगा, बीज का जमाव अच्छा होगा और जो पौधों की संख्या होगी वो अच्छी होगी और उपज भी अच्छी मिलेगी। तो आशा है मेरी बात आपकी समझ में आई होगी कि हमको क्या ऐसा करना चाहिए कि जवाब अच्छा हो। तो आप ये गलती ना करें तो निश्चित रूप से जवाब अच्छा होगा और आपको अच्छी उपज मिलेगी। इस तरह के लेक्चर्स को देखने के लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट देखिए और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।